हाई फ्रेंड्स हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज मैं फिर से आप सभी के लिए देखी कितना सुंदर सा स्वेटर की डिजाइन लेकर आई हूं बहुत प्यारा डिजाइन है यह यह जैसे लेडि जैन से या जैसे बच्चों के स्वेटर पर किसी भी प्रजेक्ट डाल यह बहुत ही प्यारा लगेगा यह तो आज इसी डिजाइन को मैं आप सब के साथ सेयर करूंगी वीडियो पूरा देखिएगा ताकि समझ मैं कैसे बना हुआ है और हमारे चैनल को अभी तक अपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब किजिए बे आपके साथ सेयर करूंगी तो आयों शुरू करती हूं अब इस डिजाइन को बताना देखिए यह पहला फंद है हम इसी तरह ले लिए अब यह पूरा सलाई हम सिधा सिधा बुनेंगे सिधा सिधा बुन के कंप्लेट करेंगे मैं हमेशा कोशिश करती हूं कि आप सभी को नया नया पैटर्न बताऊं और कोशिश करती रहूंगी तो वीडियो पूरा देखिएगा और हमारे चैनल से जूड़े रहे वीडियो देखते रहे और कोशिश किजिए बनाने को आप भी यह देखिए यह एक सलाई कंप्लीट हो गया सिधा सिधा बुन के इस टीजैन को हम जब भी निकालेंगे बॉर्डर बनाने के बाद क्या करेंगे कि हम दो सलाई उल्टा सिधा बुनेंगे बॉर्डर जब कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम दो सलाई उल्टा सिधा बुनेंगे सिधे के तरफ से एक सलाई सिधा हो गया अब उल्टे के तरफ से एक सलाई हम उल्टा बुन के बनाएंगे इसको यह देखिए उल्टे साइड से हम उल्टा उल्टा बुनेंगे कि यह बहुत ही असान डिजाइन है और बहुत सुन्दर लगता है थोड़ी सी मोटीव उन पर बनाईए एकदम उठा उठा सा डिजाइन आएगा इसका बनके उभर के आएगा बहुत ही सुन्दर यह लेडिज जैकेट कोटी काडिगन किसी भी चीज पर डाले जैंस के स्वेटर पर डाले बच्चों के स्वेटर पर डाले बहुत ही प्यारा लगता है यह अब देखिए यह अभी यहाँ से सुरू कर रहे हूं यह देखिए एक दो तीन चार ये चार फंदा उल्टा धागे पीछे एक दो तीन चार ये चार फंदा सिधा धागे अपने तरफ एक दो तीन चार चार फंदा उल्टा धागे पीछे एक दो तीन चार चार फंदा सिधा धागे अपने तरफ एक दो तीन चार चार फंदा उल्टा धागे पीछे एक दो तीन चार चार फंदा सिधा और ये लास्ट का है कि नरे काते इसको हम सिधा सिधा बुनके कंप्लीट करेंगे अब उल्टे तरफ से पूरा रो उल्टा भुनके कंप्लीट करेंगे इस तरह हुआ हुआ है यह देखिए, यह कम्पिलीट हो गया उल्टे के तरफ से, अब सिधे के तरफ से देखिए इसको, फिर हम उसी तरह रिपीट करेंगे इसको, एक, दो, तीन, चार, चार फंद उल्टा धागे पीछे, एक, दो, तीन, चार, चार फंद सिधा, धागे अपने तरफ, एक, दो, तीन, चार, चार फंद उल्टा धागे पीछे, एक, दो, तीन, चार, चार फंद सिधा, धागे अपने तरफ, एक, दो, तीन, चार, चार फंद उल्टा धागे पीछे, एक, दो, तीन, चार, चार फंद सिधा, धागे पीछे रखेंगे, यह किनारेका है, तो इसको हम सिधा सिधा बुन के कंप्लीट करेंगे अब उल्टे तरफ से देखिए उल्टे तरफ से पूरा रो उल्टा बुनना है कि बहुत असान डिजाइन है यह और बनने के बाद बहुत ही सुन्दर लगता है आप आंक बंद करके भी बना सकते हैं इस डिजाइन को बस इसका वो ध्यान में रखना चाहिए कि कितना फंद हम उल्टा बुन रहे हैं कितना फंद सिधा बुन रहे हैं इस डिजाइन से आप ब्लैंकेट और भी बच्चों को बना सकते हैं कैप बना सकते हैं यह देखें कंप्लीट होगे आप सीधे के तरफ से फिर हम उसी तरफ बनाएंगे एक दो तीन चार चार पंद उल्टा धागे पिछे एक दो तीन चार चार पंद सीधा धागे अपने तरफ एक दो तीन चार चार पंद उल्टा धागे पिछे एक दो तीन चार पंद सीधा धागे अपने तरफ एक दो तीन चार चार पंद उल्टा धागे पिछे एक दो तीन चार चार पंद सीधा धागे अपने तरफ इसको हम सीधा सीधा पून के कंप्लीट करेंगे । शीधे के तरफ से ये किनारे भला थंदा हम सीधा सीधा पून के कंप्लीट करेंगे बूल्टे तरफ से पूरा रो उल्टा बूनेंगे यह देखिए इस तरफ उनका कॉम्पिलीट करेंगे अब सी देगा तरफ से देखिए, सी देगा तरफ से फिर हमुसी तरफ नाएंगे इसको एक, दू, तीन, चार चार फंद उल्टा धागे पीछे एक, दू, तीन, चार चार फंद सीधा धागे अपने तरफ एक, दू, तीन, चार चार फंद उल्टा धागे पीछे एक, दू, तीन, चार चार फंद सीधा धागे अपने तरफ एक, दो, ती, चार, चार फंदा उलटा धागे पीछे, एक, दो, ती, चार फंदा सिधा या किदा रहा है तो इसको भोंक कीदा सिधा सिर दुद इधा करने, अब उलटे तरफ से पूरा रो हम उलटा बुद के कंपलेट करेंगे, झाल झाल यह देखिए यह complete हो गया अब हम क्या करेंगे यह देखिए यह पूरा डिजाइन complete हो गया एक दो तीन चार चार लैंड बनाएंगे अब इसके बाद हम एक सलाई पूरा सिधा सिधा बुनेंगे चार लैंड बनाने के बाद पूरा सलाई हम इसे सिधा सिधा बुनेंगे फूरा लैंडे। अब उल्टे तरफ से पूरा रों हम उल्टा बुनेंगे अब देखिए फिर अब सीधे के तरफ से यह दो सलाई उल्टा सीधा बुनेंगे यह डिजान कंप्लीट होने के बाद अब फिर देखिए यहां पर एक दो तीन चार चार फंद सीधा धागे अपने तरफ एक दो तीन चार चार फंद उल्टा धागे पीछे एक दो तीन चार चार फंद सीधा धागे अपने तरफ एक दो तीन चार चार फंद उल्टा धागे पीछे एक दो तीन चार चार फंद सीधा धागे अपने तरफ एक दो तीन चार चार फंद उल्टा धागे पीछे एक किनारेक है तो इसको सीधा सीधा बून के कंप्लीट करेंगे अब यह देखे yeah complete हो गया अब हम इस डिजैन को यहां पर निकालेंगे और इसको यहां पर ये इसी तरह बनेगा ये डिजाइन जब complete हो जाएगा चार लाईन ये देखिए एक दो तीन चार उसके बाद हम क्या करेंगे दो सलाई सीधा उल्टा बुने के बाद क्या करेंगे फिर से हम इस डिजाइवन को निकालेंगे उल्टा पर सीधा और सीधा पर उल्टा ये इसी प्रूड एक वार कोशिस किजिये इस डीजाइन को बनाने को और हमारी चैनल को अभी तेक अपने सब्सक्राइब नहीं तो प्रेस्ट किजिए ताकि मेरी डीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे और स्वास्त रहें मेरी विडियो देखते रहें फिर में कुछ नए डीजाइ के साथ